ये मेरा फोर्थ Video है Real Analysis सीरीज़ में और आज हम लोग Infimum, Suprimum, Least Element और Greatest Element इन सब के बारे में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस Video को। सबसे पहले हम लोगों को जानना होगा कि Bounded Set क्या होती है। तो सबसे पहले समझते हैं कि Bounded Set क्या होती है। यहाँ पे एस कोई सेट है जो कि नॉन एम्प्टी सेट है, that is not equal to phi, और एस एक सबसेट है रियल नंबर का। S is a subset of set of all real numbers. ये सेट को हम लोग एक Bounded Set कहेंगे if there exist small m capital M from capital R such that m is less than or equal to a is less than or equal to capital M for all m from S। मतलब कि हम लोग S को एक Bounded Set कहेंगे अगर हम लोगों को दो रियल नंबर मिलेंगे स्मॉल एम और capital M, such that S के जितने भी एलिमेंट्स होंगे वो इन दोनों एलिमेंट्स के बीच में ही लाई करते हों, तब हम लोग इस सेट को S को एक Bounded Set कहेंगे। यहाँ पे हम लोगों ने रियल लाइन को दर्शाया हुआ है। अगर S के सारे एलिमेंट्स इन दोनों एलिमेंट्स के बीच में ही लाए होंगे, S के जितने भी एलिमेंट होंगे अगर उनको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं पॉइंट से, तब इन दोनों एलिमेंट्स के बीच में ही लाए होंगे तो हम लोग उस सेट को Bounded Set कहेंगे। और जो ये स्मॉल एम है उसे एक Lower Bound कहेंगे और जो एक ये कैपिटल एम है उसे एक Upper Bound कहेंगे इस सेट के लिए। सो अब, अब हम लोग Lower Bound के कुछ इंफॉर्मेशन को भी समझते हैं। यहाँ पे एम एक Lower Bound है, अगर m is less than or equal to a for all a from this set S, m एक रियल नंबर होनी चाहिए, तो हम लोग इस m को एक Lower Bound कहेंगे इस सेट S के लिए। और हम लोग S को कहेंगे S is bounded below by small m अगर m Lower Bound है। सिमिलरली अगर Upper Bound के लिए हम लोग इंफॉर्मेशन को देखना चाहें तो यहाँ पे a is less than or equal to capital M for all a from the set S और m belongs capital R, तो हम लोग m को एक Upper Bound कहेंगे इस सेट S के लिए। और तब हम लोग S को कहेंगे S is bounded above by capital M।
तो मुझे लगता है कि आप लोग यहाँ तक समझे होंगे कि Bounded Set क्या है। Bounded Set का डेफिनेशन को हम लोग इस तरह से भी कर सकते हैं कि किसी भी सेट के लिए अगर Lower Bound और साथ ही साथ Upper Bound भी एग्जिस्ट होती हो तो उस सेट को एक Bounded Set कहेंगे। अगर इनमें से कोई भी एक एग्जिस्ट ना होती हो तो उस सेट को हम लोग अनबाउंडेड सेट कहेंगे। ठीक है, अब चलिए हम लोग Bounded Set के कुछ एग्जाम्पल्स को देखते हैं। यहाँ पे हम लोगों ने एग्जाम्पल में लिया हुआ है set S is equal to close interval zero root two. ठीक है, अब हम लोग देखते हैं कि क्या ये एक सेट Bounded Set है या एक अनबाउंडेड। तो सबसे पहले हम लोग रियल लाइन को खींचते हैं और यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि एस के सारे एलिमेंट्स कहाँ लाए होते हैं। ये जीरो है, ये रूट टू, इनके बीच में ही एस के सारे एलिमेंट्स लाए होंगे। तो हम लोग कह सकते हैं कि zero is less than और equal to a is less than और equal to root two for all a from the set S. तब इस केस में हम लोग कहेंगे कि जो सेट एस है वो बाउंडेड है, because हम लोग देखते हैं कि ये सेट के लिए हम लोग इस कंडीशन को फाइंड कर सकते हैं। सो यहाँ पे जो जीरो है उसे एक Lower Bound कहेंगे इस सेट के लिए और रूट टू को एक Upper Bound कहेंगे और हम लोग कहेंगे कि एस इज बाउंडेड। अब हम लोग अनबाउंडेड सेट के लिए कुछ एग्जांपल्स देखते हैं। यहाँ पे एस को मैंने लिया हुआ है क्लोज इंटरवल जीरो एंड इन्फिनाइट, और इन्फिनाइट हमेशा ओपन इंटरवल में आती है, तो यहाँ पे ओपन इंटरवल का साइन आया हुआ है। इस सेट के लिए Lower Bound तो एग्जिस्ट करती है जैसे कि जीरो, लेकिन यहाँ पे अपर बाउंडेड एग्जिस्ट नहीं होती है। सो इसे, इस सेट को हम लोग बाउंड, अनबाउंडेड अबव और बाउंडेड बिलो कहेंगे। लेकिन अगर ये बताना हो कि ये सेट बाउंडेड है या नहीं है तो इसे हम लोग अनबाउंडेड सेट ही कहेंगे। सिमिलरली इस सेट के लिए माइनस इन्फिनिटिव जीरो, ये भी सेट एक अनबाउंडेड सेट का एग्जाम्पल है। यहाँ पे जो Upper Bound है वो जीरो है, लेकिन यहाँ पे Lower Bound नहीं एग्जिस्ट होती है। सो इस सेट को बाउंडेड अबव कहेंगे और अनबाउंडेड बिलो। और कुछ एग्जांपल्स है, कैपिटल एन मतलब set of all natural numbers, set of all rational number, Z, R, C and Q complement. ये सारे सेट्स अनबाउंडेड सेट्स के एग्जाम्पल हैं। यहाँ पे कैपिटल एन, कैपिटल एन जो है वो एक बाउंडेड बिलो सेट है, क्योंकि हम लोग कह सकते हैं कि one is less than और equal to a for all elements a from the set N, क्योंकि नेचुरल नंबर की शुरुआत हमेशा वन से होती है। सो एन के एलिमेंट्स या तो वन के इक्वल होंगे या वन से बड़ी होगी।
सो, इस सेट को हम लोग बाउंडेड बिलो बाय वन कहेंगे, लेकिन इस सेट के लिए हम लोग Upper Bound नहीं फाइंड कर सकते हैं। इसे अनबाउंडेड एबव सेट कहेंगे और ओवरऑल ये सेट एक अनबाउंडेड सेट का एग्जाम्पल है। ठीक, नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे एक चीज़ नोटिस कर सकते हैं कि हम लोग इस सेट, इस बाउंडेड सेट के लिए ये भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, like minus one is less than और equal to a is less than और equal to two for all a from the set S. क्योंकि अगर हम लोग माइनस वन को देखना चाहें तो माइनस वन यहाँ पे होगी और टू रूट टू के राइट साइड में यहाँ पे होगी। तो हम लोग कह सकते हैं कि माइनस वन और टू के बीच एस के सारे एलिमेंट्स लाई करते हैं। ये भी स्टेटमेंट सही है। सो, यहाँ पे हम लोग क्या कह सकते हैं, यहाँ पे हम लोग ये कह सकते हैं कि माइनस वन भी इस सेट के लिए एक Lower Bound है और साथ ही साथ टू भी इस सेट के लिए एक Upper Bound है। सो, हम लोग देख सकते हैं कि जो Lower Bound है इस बाउंडेड सेट के लिए वो यूनिक नहीं है, साथ ही साथ Upper Bound भी यूनिक नहीं है। सो, हम लोग कह सकते हैं कि किसी भी बाउंडेड सेट के लिए Lower Bound और Upper Bound यूनिक नहीं होते हैं। ठीक, सो, हम लोगों ने यहाँ पे एक सेट बनाया हुआ है एल, जो कि set of all lower bounds है। अगर किसी सेट के लिए Lower Bound एग्जिस्ट होती हो, सिमिलरली यू को कहेंगे set of all upper bounds. अब हम लोग देखते हैं कि इस सेट के लिए एल क्या होगी और यू क्या होगी। तो set of all lower bounds, यहाँ पे हम लोगों ने देखा था कि जीरो एक Lower Bound है, तो जीरो से जितने भी छोटे नंबर होंगे वो भी इस सेट के लिए एक Lower Bound होगी। तो इस सेट के लिए एल को लिख सकते हैं माइनस इन्फिनिटिव जीरो क्लोज, तो ये इंटरवल इस सेट के लिए एल होगा। और अगर यू को फाइंड करना चाहे इस सेट के लिए तो set of all upper bounds, इस सेट के लिए हमने देखा था कि रूट टू जो है एक Upper Bound है, सो इससे जितने भी बड़े नंबर होंगे वो भी एक Upper Bound का काम करेंगे इस सेट के लिए। So set of all upper bounds होंगे interval close interval root two infinitive. So इस सेट के लिए ये यू का काम करेगा। हम लोगों ने यहाँ पे देखा था कि अगर हम लोग कोई भी एक Lower Bound फाइंड करते हैं किसी सेट के लिए तो उस एलिमेंट से जितने भी छोटे एलिमेंट होंगे वो भी एक Lower Bound होंगे उस सेट के लिए।
लेकिन मान लिया क्या ये फाइंड क्या हुआ है minus one, minus one is a lower bound of this set. लेकिन ये तो कह सकते हैं कि माइनस वन से छोटे जितने भी नंबर होंगे वो भी Lower Bound होंगे, लेकिन इससे बड़े के बारे में हम लोग कुछ नहीं कह सकते हैं कि वो Lower Bound होंगे या नहीं। लाइक यहाँ पे माइनस वन से माइनस वन यहाँ पे है, लेकिन इससे बड़े नंबर यहाँ पे, ये भी एक Lower Bound है। सो, अगर कोई Lower Bound है तो उससे जितने भी छोटे नंबर होंगे उसके लिए हम लोग कंफर्म है कि वो Lower Bound होंगे, लेकिन उससे बड़े नंबर के लिए हम लोगों को चेक करना होता है। ठीक, similarly for Upper Bound also. So यहाँ पे एक नोट करने की बात है, जो ये सेट है वो हमेशा इस फॉर्म में होगी। यहाँ पे ओपन इंटरवल माइनस इन्फिनिटी और राइट साइड में क्लोज इंटरवल। और सिमिलरली जो यू होगी, ये सेट होगी यू, वो हमेशा इस फॉर्म में होगी, close interval b, open interval infinity. So इसे आप लोग याद रखिएगा, एल हमेशा इस फॉर्म में होगी और यू हमेशा इस फॉर्म में। ऑलराइट, सो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ तक हम लोग ने समझा कि Bounded Set क्या होती है, साथ ही साथ Lower Bound क्या होती है, Upper Bound क्या होती है, और हम लोगों ने ये भी देखा कि किसी भी सेट के लिए एक Lower Bound एग्जिस्ट होगी तो वो यूनिक नहीं होगी। साथ ही साथ अगर किसी सेट के लिए एक Upper Bound हम लोग को मिलती है तो हम कह सकते हैं कि उस सेट के लिए जो set of all Upper Bounds होगी वो भी यूनिक नहीं होगी। नेक्स्ट, अब हम लोग समझते हैं कि Infimum क्या है। तो सबसे पहले हम लोगों को ये याद रखना है कि जो Infimum एलिमेंट होगी वो सेट से बिलोंग कर भी सकती है और सेट से बिलोंग नहीं भी कर सकती है। ठीक, इसे हम लोग समझेंगे एग्जाम्पल्स के द्वारा कि कब Infimum सेट में बिलोंग करती है और किस केस में Infimum सेट में बिलोंग नहीं करती है। तो इसे हम लोग आगे समझेंगे। सबसे पहले इसके डेफिनेशन को देखते हैं। Infimum को हम लोग जी एल बी कहते हैं। जी एल बी का फुल फॉर्म है ग्रेटेस्ट Lower Bound। इसे और एक तरह से कह सकते हैं ग्रेटेस्ट एलिमेंट ऑफ एल, क्योंकि Infimum का मतलब है greatest of all lower bounds, मतलब कि Lower Bounds में जो भी सबसे बड़ा एलिमेंट हो उसे ही जी एल बी कहा जाता है। तो ग्रेटेस्ट एलिमेंट ऑफ एल, क्योंकि एल यहाँ पे set of all lower bounds ही है। सो इस सेट में जो भी सबसे बड़ी एलिमेंट होगी उसे ही जी एल बी कहा जाता है, या मतलब कि Infimum कहा जाता है। तो इस एग्जाम्पल के लिए हम लोगों ने देखा था कि जो एल है वो है minus infinity close interval zero. So इस सेट के लिए सबसे बड़ा एलिमेंट क्या है, वो तो साफ ही साफ दिख रहा है जीरो है। सो जीरो, तो इस सेट के लिए जी एल बी भी जीरो होगी। और जीरो यहाँ पे हम लोगों ने देखा था कि जीरो बिलोंग करती है इस सेट के लिए। सो इस एग्जाम्पल के लिए जो जी एल बी है वो सेट से ही आती है, बिलोंग्स टू सेट एस। ठीक, हम लोग आगे देखेंगे कि कुछ एग्जाम्पल्स के लिए जीएलबी या Infimum सेट में बिलोंग नहीं भी करती है, तो उसे आगे देखेंगे। लेकिन इस एग्जाम्पल के लिए जीएलबी या Infimum सेट में बिलोंग कर रही है। Infimum को हम लोग और एक तरह से भी समझ सकते हैं, उसकी दूसरी डेफिनेशन इस प्रकार है। एम को हम लोग जीएलबी कहेंगे, मतलब कि Infimum कहेंगे, अगर इसके लिए दो कंडीशन है। फर्स्ट कंडीशन है जो एम एलिमेंट है वो एक Lower Bound होनी चाहिए सेट के लिए। Mathematically m is less than और equal to a for all a from the set S. दूसरी कंडीशन है कि एम से बड़ी कोई Lower Bound नहीं है, इसलिए तो इसे कहा गया है greatest lower bound. So m plus epsilon is not a lower bound. यहाँ पे एप्सिलॉन का मतलब है एक बहुत ही छोटी पॉजिटिव रियल नंबर। सो इसे मैथमेटिकली इस, इस प्रकार भी कहा जा सकता है, m plus epsilon is greater than b for some b from the set and for all epsilon greater than zero. Example से समझते हैं इस डेफिनेशन को। यहाँ पे हम लोग इसी एग्जाम्पल को ले रहे हैं, क्लोज इंटरवल जीरो रूट टू। तो यहाँ पे जीरो एक Lower Bound है क्योंकि zero is less than और equal to a for all a from the set. सबसे पहले हम लोगों को देखना है कि वो एलिमेंट Lower Bound है कि नहीं है। अगर Lower Bound है तो ये चेक करना है उससे बड़ी कोई Lower Bound है या नहीं है। अगर नहीं है तो उसे हम लोग जीएलबी कहेंगे। तो हम लोग चेक करते हैं कि यहाँ पे m plus epsilon, m is equal to here zero, so zero plus epsilon को हम लोग लेते हैं, एक पॉजिटिव एप्सिलॉन एक पॉजिटिव रियल नंबर होती है। सो इसके लिए एक एग्जांपल ले रहे हैं zero point zero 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 one. So ये एप्सिलॉन का वैल्यू है यहाँ पे। सो ये बन जाएगी zero point zero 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 one. लेकिन हम लोगों को यहाँ एक बी मिलेगी zero point zero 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 one, मतलब यहाँ चार जीरो मैंने लिया हुआ है दशमलव के बाद, और यहाँ पे दशमलव के बाद तीन ही जीरो। सो अगर m प्लस एप्सिलॉन यहाँ पे है तो हम लोगों को इन दोनों के बीच जीरो और इन m प्लस एप्सिलॉन के बीच एक नंबर ज़रूर मिलेगी। सो जो m प्लस एप्सिलॉन है वो इस सेट के लिए एक Lower Bound नहीं है, क्यों इससे छोटी एलिमेंट भी हमें सेट S में मिल रही है जो कि b है, b belongs to S. So m plus epsilon is not a lower bound for this example. So हम लोग कह सकते हैं कि जो m है, मतलब कि जो जीरो है, वो जीएलबी है इस सेट के लिए। ठीक, तो मुझे लगता है कि आप लोग Infimum को समझे होंगे बिल्कुल गहराई से। तो चलिए अब हम लोग Suprimum को भी समझते हैं।
Suprimum को भी हम लोग सेम प्रकार से समझेंगे। तो सबसे पहले बात, जो ये एलिमेंट है Suprimum है, वो या तो सेट में बिलोंग होती है या नहीं होती है, दोनों ही केस पॉसिबल हैं। तो चलिए इसके डेफिनेशन को सबसे पहले देखते हैं। Suprimum को हम लोग एल यू बी ये भी कहते हैं, जिसका फुल फॉर्म है लीस्ट Upper Bound, मतलब कि जितने भी Upper Bound हैं उसमें से Least Element, मतलब सबसे छोटी Upper Bound. तो हम लोगों ने देखा था कि यू जो है वो set of all upper bounds है, तो Suprimum को हम लोग कह सकते हैं कि least element of capital U. ठीक, तो, तो इस एग्जाम्पल के लिए हम लोगों ने देखा था यू जो है close interval root two open interval infinity ये थी। सो, इस सेट के लिए जो सबसे छोटी एलिमेंट होगी वो होगी रूट टू। सो हमारे प्रीवियस एग्जाम्पल के लिए जो Suprimum होगी वो होगी रूट टू, और हम लोगों ने देखा था कि ये जो एलिमेंट होगी रूट टू वो इस सेट में बिलोंग कर रही है। So root two belongs to our set S. So ये केस तो हम लोगों ने देख लिया कि इनकी Suprimum सेट में बिलोंग होती है। हम लोग आगे देखेंगे कि कब Suprimum सेट में बिलोंग नहीं करती है। अब अन्य तरीके से भी Suprimum को समझा जा सकता है, कुछ इस तरह। एम को Suprimum कहेंगे, मतलब कि एल यू बी कहेंगे अगर पहली कंडीशन है M is an upper bound, मतलब कि एम को एक Upper Bound होना चाहिए। Mathematically a is less than और equal to capital M for all a belongs to set S. और दूसरी कंडीशन है एम से छोटी कोई भी Upper Bound सेट के लिए नहीं होने चाहिए। इसे इस तरह से भी कर सकते हैं एम माइनस एप्सिलॉन, मतलब एम में से कोई छोटी नंबर घटाते हैं तो वो Upper Bound सेट के लिए नहीं रहती है। M minus epsilon is not an upper bound of set S. So mathematically इसे कहा जा सकता है m minus epsilon is less than b for some element b from the set S and for all epsilon greater than zero. So हम लोग एग्जाम्पल के द्वारा इस डेफिनेशन को समझते हैं। तो हम लोग सेम एग्जाम्पल ले रहे हैं, क्लोज इंटरवल जीरो रूट टू। तो यहाँ पे हम लोगों ने देखा था कि रूट टू Suprimum है इस सेट के लिए। तो सबसे पहले चेक करते हैं कि क्या रूट टू एक Upper Bound है। तो a is less than और equal to root two for all a from the set S. इसका मतलब ये है कि जो रूट टू है वो एक Upper Bound है हमारे सेट के लिए।
अब दूसरी कंडीशन चेक करना है कि क्या उससे छोटी कोई भी Upper Bound नहीं होती है या होती है। अगर नहीं होती है तो उसे एल यू बी कहा जाएगा। अगर उससे छोटी हम लोगों को एक Upper Bound मिल जा रही है तो उसे हम लोग एल यू बी नहीं कह सकते। तो चेक करते हैं एम माइनस एप्सिलॉन, मतलब कि हम लोगों को रूट टू में से कोई नंबर घटाना है। रूट टू का वैल्यू होता है one point four one four two dot dot. अब हम लोग रूट टू में से कोई एक पॉजिटिव रियल नंबर घटाते हैं। मान लीजिए हम लोग को घटा के ये नंबर फाइंड होता है one point four one four zero. ये नंबर इससे छोटी है क्योंकि हम लोगों ने एप्सिलॉन को घटाया हुआ है, ठीक। लेकिन मान लीजिए कि एम माइनस एप्सिलॉन यहाँ पे लाई हो रहा है, लेकिन हम लोगों को इन दोनों के बीच में भी एक, एक नंबर मिलेगी ही, जिसे हम लोग बी मान लेंगे। Like here b is equal to से one point four one four one. So जो बी होगी वो एम माइनस एप्सिलॉन यहाँ पे और एम रूट टू, इन दोनों के बीच में लाई होगी। सो ये कह सकते हैं कि जो एम माइनस एप्सिलॉन है जो कि यहाँ पे लाई होगी वो एक Upper Bound नहीं होगी इस सेट के लिए, क्योंकि इससे बड़ी भी एक एलिमेंट हमें सेट में ही मिलेगी, like b, b belongs to set S. So हम लोग, हम लोग ये कह सकते हैं कि एम माइनस एप्सिलॉन एक Upper Bound नहीं होगी। सो ये रूट टू है वो लीस्ट Upper Bound है, जिसे हम लोग कहते हैं Suprimum. ऑल राइट, तो मुझे लगता है कि आप लोग Suprimum को समझे होंगे। तो नेक्स्ट में हम लोग समझते हैं कि Least Element क्या है और Greatest Element क्या है। सबसे पहले Least Element यहाँ पे दिया हुआ है, if G L B is equal to M belongs to this set then this implies M is equal to least element of the set. मतलब कि अगर जी एल बी सेट में ही बिलोंग करती है तो तब हम लोग उस जी एल बी को ही least element of that set कहेंगे। ठीक, पहले हम लोगों ने देखा था कि जी एल बी सेट में हो भी सकती है या नहीं हो सकती है। अगर कोई जी एल बी सेट में बिलोंग होती है तो उसी एलिमेंट को, मतलब कि उसी जी एल बी को हम लोग least element of the set कहेंगे। ठीक, जैसे कि हम लोगों ने प्रीवियस एग्जांपल में देखा हुआ था, जो ये Infimum थी जीरो वो सेट में बिलोंग कर रही थी इस एग्जांपल के लिए। सो जो ये जी एल बी होगी जीरो, उसी को हम लोग Least Element कहेंगे इस सेट के लिए, क्योंकि ये सेट में से ही आ रही है।
लेकिन हम लोगों ने कहा था कि जी एल बी हमेशा सेट में ही बिलोंग करती है, ऐसा ज़रूरी नहीं है। चलिए तो हम लोग देखते हैं कुछ एग्जाम्पल जहाँ पे कि जी एल बी सेट में बिलोंग नहीं करती है। यहाँ पे सेट मैंने लिया हुआ है S one. S one is equal to open interval zero close interval root two, ये एग्जाम्पल लिया हुआ है। तो सबसे पहले फाइंड करते हैं जी एल बी क्या है इस सेट के लिए। इस सेट के लिए जी एल बी जीरो ही होगा, तो हम लोग चेक कर सकते हैं बाय दिस मेथड। यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि जीरो एक Lower Bound है इस सेट के लिए और जीरो से बड़ा कोई भी नंबर इस सेट के लिए Lower Bound नहीं है। इसे आप लोग चेक कर सकते हैं बाय दी एप्सिलॉन मेथड, मतलब कि इस मेथड के द्वारा। So G L B is equal to zero for this set. अब हम लोग चेक करते हैं क्या जी एल बी इस सेट में बिलोंग करती है या नहीं करती है। तो यहाँ पे देखते हैं कि zero doesn't belongs to set S one. So by the definition हम लोग कह सकते हैं कि least element doesn't exist for set S one. ठीक, सो हम लोगों ने पाया कि किसी सेट के लिए ये ज़रूरी नहीं है कि Least Element एग्जिस्ट करती ही हो। अगर किसी सेट के लिए जी एल बी उसी सेट में में बिलोंग कर रही है तो कहेंगे कि Least Element एग्जिस्ट होगी और वो जी एल बी के ही इक्वल होगी। ठीक, अब हम लोग समझते हैं कि Greatest Element क्या होती है। If L U B is equal to M belongs to this set, then this L U B capital M is equal to greatest element of this set. मतलब कि अगर एल यू बी सेट में ही बिलोंग कर रही है तो हम लोग एल यू बी को ही Greatest Element कहेंगे। हमारे पिछले एग्जाम्पल में हम लोगों ने देखा था कि जो Suprimum थी रूट टू वो सेट में बिलोंग कर रही थी, तो जो ये Suprimum रूट टू है उसे ही Greatest Element कहा जाएगा for the set close interval zero root two. But हम लोगों ने कहा था कि Suprimum या तो सेट में होगी या नहीं होगी, दोनों ही केस पॉसिबल हैं। सो हम लोग आप देखते हैं कि Suprimum किस एग्जाम्पल के लिए सेट में बिलोंग नहीं करती है। तो हम लोगों ने यहाँ पे एग्जाम्पल लिया हुआ है S two. S two is equal to close interval zero root two intersection Q, जहाँ पे क्यू है set of all rational number. So अगर ये सेट को हम लोग रियल लाइन में डिनोट करना चाहे तो ये इस प्रकार होगी, जीरो रूट टू और इसके बीच में सारे एलिमेंट्स। यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि एस टू के सारे एलिमेंट्स जीरो और रूट टू के बीच में ही लाई करते हैं, ये संख्या में काउंटेबल हैं। तो सबसे पहले हम लोग फाइंड करते हैं कि इस सेट के लिए एल यू बी क्या है।
हम लोग यहाँ देखते हैं कि जो ये नंबर है रूट टू वो एक Upper Bound है, क्योंकि इससे सारे एलिमेंट एस टू के छोटे ही हैं। सो रूट टू एक एल यू बी है, सॉरी रूट टू एक Upper Bound है। अब हम लोग रूट टू से कोई भी छोटा नंबर देखते हैं तो वो एक Upper Bound नहीं होती है। यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि रूट टू में कोई भी एक स्मॉल नंबर एप्सिलॉन को घटाते हैं, अगर मान लीजिए वो यहाँ पे है तो उसके बीच में हमें एक रेशनल नंबर ज़रूर मिलेगी जो कि एस टू से एस टू में बिलोंग करती हो। सो हम लोग कह सकते हैं कि रूट टू से कोई भी नंबर, कोई भी छोटी नंबर एक Upper Bound नहीं होती है। सो इस प्रकार हम लोग कंक्लूड कर सकते हैं कि रूट टू ही एल यू बी है इस सेट के लिए। सो नाउ अब हम लोग चेक करते हैं कि क्या ये एल यू बी इस सेट में बिलोंग करती है, क्योंकि रूट टू एक इरेशनल नंबर है और एस टू में सारे रेशनल नंबर ही आ रहे हैं। So root two doesn't belongs to the set S two. So यहाँ पे एल यू बी सेट में से बिलोंग नहीं कर रही है। सो हम लोग कह सकते हैं कि greatest element doesn't exist for this set S two. So that's it for today. मुझे लगता है कि आप लोग सारे पॉइंट्स को आज की वीडियो में समझे होंगे। So thank you for watching.